भगवान बुद्ध को दरिद्रता नापसंद थी। एक बार भगवान बुद्ध श्रावस्ती में अनाथपिंडक के जेतवनाराम में विहार कर रहे थे। उस समय अनाथपिंडक गृहपति तथागत के दर्शनार्थ आया। आकर अभिवादन कर एक ओर बैठ गया। बैठकर उसने तथागत से प्रश्न किया, आदमी को धनार्जन क्यों करना चाहिए? तुम पूछ रहे हो तो मैं तुम्हें बताता हूँ। किसी एक आर्य श्रावक को लो जिसने मेहनत करके धन कमाया है, जिसने हाथों से परिश्रम करके धन कमाया है, जिसने पसीना बहाकर धन कमाया है तथा जिससे न्यायतः धन कमाया है, वह उस धन से अपने आप को प्रसन्न बनाता है, आनंदित बनाता है, उस प्रसन्नता तथा आनंद को बनाए रखता है। वह अपने माता पिता को सुख और आनंद देता है तथा उन्हें सुखी और आनंदित बनाए रखता है। इसी प्रकार अपने स्त्री बच्चों को, अपने दासों को तथा अपने कर्मकारों को धनार्जन करने का पहला उद्देश्य यही है। जब इस प्रकार धन प्राप्त होता है, वह अपने मित्रों, अपने साथियों को सुख और आनंद देता है तथा उन्हें सुखी और आनंदित बनाए रखता है। यह दूसरा उद्देश्य है। जब इस प्रकार धन प्राप्त हो जाता है तो वह अग्नि या पानी से अपनी हानि नहीं होने देता, राजाओं या चोरों से अपनी हानि नहीं होने देता, शत्रुओं या उत्तराधिकारियों से अपनी हानि नहीं होने देता। वह अपने माल को सुरक्षित रखता है। यह उसका तीसरा उद्देश्य है। जब इस प्रकार धन प्राप्त होता है तो वह अतिथि यज्ञ कर सकता है, पितृयज्ञ कर सकता है, राजयज्ञ कर सकता है तथा देव यज्ञ कर सकता है। यह चौथा उद्देश्य है। जब इस प्रकार धन प्राप्त होता है तो गृहपति उन सब श्रमणों तथा संत पुरुषों को दान देता है जो अहंकार तथा प्रमाद से बचते हैं, जो सभी बातों को विनम्रतापूर्वक सहन कर लेते हैं, जो संयत हैं, जो शांत हैं तथा जो आत्म विकास में लगे हैं, उसका वह दान ऊँचे सुउद्देश्य सहित होता है, सुख देने वाला और स्वर्ग की ओर ले जाने वाला यह धनार्जन का पांचवा उद्देश्य है। अनाथ पिंडक समझ गया कि भगवान बुद्ध दरिद्रों की दरिद्रता की प्रशंसा करके उन्हें सांत्वना नहीं देते, वह दरिद्रता को ऊँचा उठाकर उसके बारे में यह भी नहीं कहते कि दरिद्रता का जीवन सुखी जीवन होता है। नमो बुद्धाय।